ये उट सुब गई इसके से आफ सुभी लोग वेलकम बैक टो नेधर गेंपले वीडियो तो गईस आरे जम लोग दुपार से के लिए जा रहे हैं माइन काफ तो आफ सुभी लोग को याद होगा कि लास वाले पिसमें मैं गया था सीधा नेधर पोर्टल में एंशन डैबरिस नेधर इंगट के स्क्रैप से बिल गए अब है अब लिए अप लोग को पता होगा कि मैं अपने डैमेंड पिकेंग्स बहुत ज्यादा यूज़ करता हूं जिसवर्च से इसकी हल्थ हमेशा खतम हो जाती है उसको रिपेर करवाने के चक्कर मैं अपने सारे के सारे उससे guys यह कभी भी नहीं तूटने वाली यानि इसकी जो health है ना unlimited हो जाएगी तो अभी देखो जो mending enchantment book है ना इतनी जादा आसानी से नहीं मिलेगी villagers को ढूणना पड़ेगा पहले तो librarian को उससे काफी trading करनी पड़ेगी तब जाकर वो देगा और जरूरी नहीं है 100% नहीं है तो सबसे वेले ना guys आज मैं बनाने वालो है एक बहुत बड़ा ट्रेडिंग होल जिसके अंदर guys काफी सारे librarian होंगे और उन librarian से ट्रेडिंग कर करके मैं एक manning book लेकर रहूंगा और अपनी जो pickax है इसकी health हमेशा हमेशा के लिए unlimited कर दूँगा और वैसे जो अपना ट्रेडिंग होला है वो सिर्फ librarian का नहीं होगा थोड़ा सा वुड़ कम है मेरे पास वुड़ मेरे को लेकर आना पड़ेगा बाकि मेरे को अच्छी cobblestone स्टोंस यह यहां पर एक furnace में को observers भी बनाने है तो अच्छा लो guys आती है बड़ जाने से पहले यहां पर एक मिनट और क्या काम बाकी तो आर में कुछ भी नीचे है जल्दी से अपने कासल के अंदर चलते हैं पहले तो रात होने का इंतजार करता हूं क्योंकि वह जो स्लाइम में आती है उनको मारके में स्लाइम बोल मिलने वाली है जल्दी बन जाएंगे अगर थोड़ी बहुत वुट मेरे को मिल जाएगी यहां पर और क्या काम का यार वुट मेरे पास बिलकुल भी नहीं है तो इतनी वुट से अपना काम नहीं हो पाएगा यहां पर आयरन का एक्स है यह ले चलता हूं थोड़े पेड़ दिखेंगे उनको काट बाके वुट बड़ा लेंगे ठीक है बाकि यहां पर और कुछ तो नहीं जाहिए शवल भी एक ले लेता हूं ठाहिए तो बाकि यह भी मेरे को और कुछ भी ने चाहिए इस चेस्ट के अंदर से जो ब्लैक स्टोन यह ले ले लेता हूं क्योंकि अभी नहीं कॉड़ी बाग उतना है तो चलो ऑई भी यहां पर 64 गोल्ड उठा लिया है जल्दी से काइस जो जो काम की चीज़ यह बना दिया है तो एक्टिवेटर रेल की जो रेसिपी वह होते है उसके लिए रैड इस्टो टॉर्च भी चीग है और रैड इस्टों टॉर्च के लिए हमें यहां पर शोला बहुत जाद है ठीक है तो भी 16 ट्रैक हो गए यह नॉर्मल वाले हो गए बाकी रेड़ इस्टोन की कोई बीज़रत निया मैंने गल्ति से फैक दिया और क्या-kया काम की चीज़े हैं मेरे को याद करने दो यह हो गया एक लीवर भी हो गया और क्या-kया चीजि़ है मेर देखते हैं क्रीपर भागता या फिर नहीं भागता वैसे इसको देखके शाया से भाग रहा है कुछ बेक्म करेंगा बहुत जादा बढ़े रहेगा बाकी तो अर अपने कासल में आपर इतने सारे क्रीपर इस पोन हो रहे हैं मैं तो सुचरों कली चैस्ट पे आके फट गै तो जल्दी से पहले मैं यहां से निकलता हूं जो स्लाइम बोल है ना जैसे कि आप यहां पर देख पार हो भी ना भागता-भागता काफी ज्यादा आगे आ चुका हूं मेरे पीछे दो-दो जोंबी और दो-दो स्पाइडर पड़ी है और फाइनली मेरे को अब जाके स्लाइ होती है यह सारे पीछे पड़ गए क्रीपर तू फूट जा तू मेरा भाई तू फूट अब यहां से मिलने वाली है वैसे इतनी जादा भी नीचे मेरे को बस साता ठोर चाहिए और अभी शायस से मिल चुकिए उतनी बड़ी चेक कर लेता हूं वहर नीची है जल्दी से मैं आज से निकल लेता हूं वैसे भी रात हो रहे हैं और मेरे से आप से फैंटम भी आएंगे क्योंकि एक दू दिन से मैं नहीं सोया हूं तो चलो जाने से पहले नगाइस थोड़ी बहुत वुट कले कले दा हूं क्योंकि जाने के लिए स्केलेटन चूरन अब म पर पास हो चुकी है तो चलो अभी जल्दी चलते सीधा अपने कासल में वापिस आ चुका हूं तो जल्दी से जलके नहीं सबसे पहले सोच आता हूं बस चेस्ट में भी होंगे अभी चलो बाइस आरे मर गए मेरे को लग रहा था मेरी कुटाई होने वाली है वाईसाब पूरी राट डेरा डालके रहते हैं जल्दी से थोड़ी बहुत इस च्रिंग भी ले ले लेता हूं बाकिया नेदर कॉर्ट प्लीज मिल जाया जादा नहीं थ प्रश्ट को लेकिए वाली जो वूड अउपर धर्वाता हूं जल्दी से यह पर जितनी भी वूड लेकर रहता है इनको प्लैंक्स में करते हैं और जल्दी से भी पिस्टन और अब्ज़वा बनाते हैं तो पहले सबसे पहले में यूं रखना होता है उसके बाद नीचे द भाई साब तुगाई सार अभी ना फिलाल यहां पर मैं चुप चाप एकदम खड़े होके पिस्टन बना रहा था और यह भाई साब चिरांद पता नहीं कहां से और फट गया भाई यह दिखो यार मतलब कि क्या ही बोलू भाई अराम से कमरे में बैट के भी नहीं काम कर सकत में अभी फिलाल जो जो चीज़े तूटी उसको मैं लगा यहां सारा समान मेरे पास है अभी टेंपरेरी से में बंद कर देता हूं ताकि वो यहां से दुबार अंदर ना आप है गलती स्कैम हो गयार मैंने देखा नहीं मैं चुप चाप खड़े हूं कि अपना देख रहा बना लिए और वैसे गलती से दस बन गए जो जो काम का समान अपने साथ लेकर चलते तो वैसे यह सब किसी काम नहीं है इसको रखते तो अपनी को में ऑब्जर्वर चाहिए और यह पिस्टन चाहिए और गास एक सेकिंड मैं उनको इस टिकी पिस्टन में करना भूल गया त स्लाइम बोल को मैं यहां पर रखता तो वागी स्ट्रिंग की भी जरूरत है बागी हर चीज की मेरे को जरूरत है तो चले यार और और कुछ नहीं है बागी तो थोड़ा वहत खाना काते है तो अचलो काई से रवीना फिलाल मैंने अपना खाना पीना खाके पेट भर लिया और इस टाइम पर मैं यह सोच रहा हूँ कि मुझे अपना ट्रेडिंग होल कहां पर बनाना चाहिए जिसके अंदर मैं विलेजस लाके उनसे ट्रेडिंग करूँगा अब देखो जितना दूर मैं विलेजस से बनाऊंगा न मुझे उत्री चाता प्रब्लम होगी विलेजस क फिर उनको मार दें तो वो चीज़ बिकार रहेगी तो यह जगा काईस बेस्ता तो चलो यार अभी फाइनल होगी जगा अब जल्दी से हम लोग यहां पर अपना ट्रेडिंग होल बनाते हैं बट बनाने से पहले इस जगह को मैं थोड़ा ठीक कर लेता हूं जैसे कि आकी ज जोगा बेस्ता है तो चलो यार अभी जल्दी से अपना काम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले ने को एक छोटा सा प्लैटफॉम बनाना है जिसके उपर मेरे विलेजर्स आएंगे तो प्लैटफॉम बनाने के लिए यहां पर जो नॉर्मल वाले ब्रिक्स होते हैं इनका और उ मतलब रेक्टैंगल कह सकते हैं फिर जो भी है इसको पूरा पहले कंप्लीट कर दें ठीक है तो काई जर दिखो भी ना फिलाल मैं चुप चाप सो इधर बैठके हां पर अपने स्टोन ब्रिक्स लगा रहा था वट गलती से ने मैंने ब्रिक तोड़ा और उसके नर से कीड़ निकल गए क्योंकि जो मेरे स्टोन ब्रिक्स थे वाले स्टोन ब्रिक्स थे अब इससे क्या है यह जो आप देख पार रहें क्रिड़े यह बहुत ज्यादा खतरनाक होते हैं अगर यह मेरे कासल में घुज गए न तो तीन से चार सेकिंड के अंदर पूरा कासल खाके खतम कर इनको पहले मारना पड़ेगा से कुछ भी करके मेरे कासल में खुशा की पार मत बूद मत फूर्म पूर्ट प्लीस मत पूर्ट आज आज मत फूर्ट यहार मेने यह बिकले चाहिक निकले जा इसके निकले जारें हैं सब्सक्राइब बहुत ज़्यादा लग रहा है कि वह अंदर आ गया तो सारा तोड़ देंगे बहुत जल्दी और जितना वह तोड़ते हैं लिए जल्दी से सोते हैं और बाकिव देखते हैं कि वह जो कीड़े हैं मेरे को next day मिलने वाले हैं या फिर नहीं बाकिरों का नाम मिरेको याद था ब लोग हुए ना तो फिर बहुत जादा वड़ी करवड हो जाएगी मतलब बस वो अंदर ना है बाहर बाहर भी तो उन्होंने ना स्पेड़ जार पूरी पूरी जगह पूर जो ब्लॉक से नगाइस वो ब्लॉक भी टोटने पड़ेंगे तो चलो काइस अभी ना भागते- इन सब को मारूंगो पहले तो मैं आजाओ बेटा भीड़े लो वैसर देखो इन लोक को मारना ना कोई मुश्किल बात नहीं है एकदम ध्यान से कर मारो ना तो फिर एक ही बार मर जाते यह देखो मेरे को टैच भी नहीं कर पाया बस लास्ट वाले ने टैच करा था तो चलो सब्सक्राइब कर देखो में अब जल्दी से यहां पर यहां पर यहां पर टैरा कोटा काई यह लगाता हूं क्योंकि अब बस लगाने के लिए कुछ निया तो जो चीज मैंने पहले बनाई थी ना सेम भी बनाने तीन इधर में और 21 लाइन से तो एक मिनुए जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे हो अभी ना फिलाल मैंने 3 by 21 का यह जो रेक्टेंगल है बना दिया है concrete block से और बीच में रेट concrete block लगाए है बस थोड़ी बहुत लुक अच्छी लगे इसके लिए तो अब हमें क्या करना है सबसे बहले ना यहां पर इसके लिए मैं यूज करने वा यहां पर यहां पर एक लगाता हूं इस तरीके से दूसरा यहां पर लगायता हूं और इस वाले को मैं तो डालता हूं फड़ावर से ठीक है उचल वाई इसके तोड़ करता हूं इसके पीछे मैं लगाते जाता हूं फड़ावर से तो गैस दिको भी ना फिलाल एक एक लगाने से बड़ाया ना मैं पुरीकुरी जो लाइन है वही कंप्लीट कर देता हूं और एंड में आगे से जाके एक एक ब्लोक तोड़ दूँगा और फिर देखेंगे इसकी जो विलेजर होले है कितना जादा बड़िया लग रहा है मतलब अभी तो कंप्लीट भी नहीं हूं तभी इतना बड़िया लगने लग गया बागी बस आप लोग आगा आगे देखते जाओ हमें करना क्या है तो इतना कंप्लीट करने के बाद ने काई हमें इसके उपर लगाने observer और अच्छा हुआ कि guys मैंने 10 observe वन आले 10 की जरुवती वैसे देखो सीधी सी बात आप जितने जाता लगाओगे उतना बड़ा आपका ट्रेडिंग होल बनेगा और उतनी जाता आप मज़े उठा पाओगे तो अभी ना फिलाल मैं 10 लगा सकता हूं मैंने 10 बनाया बाकि sticky piston okay यहां पर मैं से उल्टा लगा दिया तो इसको नगास हमें इस साइट से लगाना है कि उसका फेस है वह उस साइड रहना ठीक है तो इस तरीके से लगाने हमें सब ब्लॉक के उपर तो चलो जैसा कि आप लोग सामने की तरफ में लुक देख पा रहे हो यह कितने जादा लगाते हैं और पिस्टन लगाने के लिए ना हमें इसके फ्रंट में आना पड़ेगा ताकि जो पिस्टन का ग्रीन वाला फेस है यह सामने की तरफ में हो तो जैसे मैंने उस साइट पर लगाना है तो चलो जैसा रोबीना फिलाल यहां पर मैंने सभी उप्जर्वर्स के उ जादा बढ़िया लग रही है और गयाज यह जो स्टिकी पिस्टन से नहीं एक्टिवेट करने के लिए मुझे इसके पीछे यहां पर कुछ नॉर्मल से ब्लॉक लगाने हैं तो यहां पर एक काम करता हूं कोबल स्टोन लगा तो यहां पर एक ब्लोक लगाना है एक इधर तो ऐसी सब के पीछे-पीछे लगाते जाना है और उसके उपर में को रखने है रेडिस्टोन एक सेकेंड रुक जो रेडिस्टोन भी ले लेता हूं साथ के साथ रखते चलता हूं वापिस मिर को फिर नहीं आना पड़ेगा ठीक है तो यहां पर एक रेडिस्टोन इधर र तो चलो यार अपना इतना काम भी complete हो गया और जुसके आगे काम है हमें वो यह कर रहे है तो चलो जल्दी से हम लोग अपना next काम यहां पर start करते हैं तो बस मुझे इस तरीके से यहां पर stairs लगाने है जिनका जो face है वो थोड़ा सा front की side पर रहे है तो अगर आप कुछ इस एंगल से लगा होगे ना तो आपकी जो stairs हमेशा perfect लगेगी तो चलो guys अभी ना फिलाल यहां पर थोड़ी बहुत stairs की कमी पढ़ गई थी तो मैं थोड़ी सी और बना कर लाया और guys वो मैंने यहां पर लगा दिया है बाकि आपको एक बारी मैं इसकी look दिखाता हूं सामने से कि अब यह देखने में कैसा लग रहा है तो अब जिसकी look है ना काफी जदा बढ़िया लग रही है और यह जो ऊपर आप stairs इसलिए लिए इससे क्या होगा ना guys उनके लिए बढ़ी ऐसा path बन जाएगा villagers के लिए और साथ के साथ लुक भी बढ़िया रहेगी तो ऐसे मेहन त बनाएंगे बस फिर विलेजर लाएंगे और अपना ट्रेडिंग हो लड़ी बट्यार रेडी करने से वहले ना यहां पर काफी सारे वह भी बनाने पड़ेंगे मतला वर्क्स्टेशन कि में को लाइबरी नहीं बनाने तो बागी तो आप लोग यहां पर सामने की तरफ में पहले पात सीधा था अब यह थोड़ा सा ट्रैप वाला हो गया जैसी विलेजर चलने कोशिश करेंगे और सीधा नीचे गिर जाएंगे तो चलो गाइस अभी ना फिलाल यहां पर अपना 80% काम कंप्लेट हो चुका है और जो बाकी 20% बचा हुआ काम है वह बहुत जादा देख पार हो ना इसके बीच में डालने और भीच में नालने से वहले ना काम करता हूं यहां पर थोड़ी बहुत मैं लैक टन भी बना लेता हूं जिससे की मैं विलेजर को जोब देपाऊ लाइबरी रेन की बाक एक बार एक लां तो याद नहीं हो कि तो में एक बुक्ष बना सकता हूं बट अबी मेरा बनाने का मन्या है वह बहुत जादा लग रही है और यह मैंने किस खुशी में फैक देवाई इसको फैको डर्ट को तो चलो गाई सर अबीना फिलाल मैं सो के उचका हूं और लास्ट टाइम सोने से पहले जितना भी काम का समान था ना वह मैंन क्योंकि अपना विलेज जो है दूर है तो जितनी दिल लगी विलेज को लाने में वह है और बाक्यार मैंने कैक्टस ले लिया इसका भी बहुत तकड़ा यूज है वह भी मैं आपको आगे चल के बताऊंगा और थोड़ी बूत ग्लास ले लिया है ग्लास की वैसे कोई क्या है बढ़िया रहेख मेरेको बार बर आना नहीं पडेगा तो चलो करेंस भी ऑपने पास अब उतनी जगह नहीं है कि में सारी बांख सारी निकाल के रख पाऊंग मुझे थोड़ी बहुत बनाने है तो slap बनाने के लिए सबसे ज़ुदा बेस्ट मेरे साब से यह रहेगा तो भी जल्दी चलते हैं अपना काम करने बाक्यार मेरे पास एक अब बनाने लिए आपना सरय की यहां बनाना थे यहां बना पर यहां अब बिल्कुल भी डायम वेस्ट नहीं करना ज़ो बचा कूछ काम किरते हैं बढ़ चोटा काम हैं लिकिन मुश्किल है वस करना है क्या है विलेजयस सैंग हो उनको लेकर आ अपने keeper डिएगन तो जलदी से यहां तक मैं डिक टाइग बिछाता हूं बट drainingत बिचाने से था हैं यहां पर इस जग़ों पर ले आउं और फिर वो यह यहां कर निकल जाएं तो सबसे पहले इसको मुझे यहां पर कुछ इस तरीके से रखना एक दो तीन आट नो दस तो चलो आप इना फिलाल यहां पर पूरी की पूरी जगह पर मैंने इस तरीके से लैक्टेंस रख दिया है अब यह कुछ जरूरी नहीं है कि आप लैक्टेंस बनेंगे तो मुझे जल्दी से जल्दी ना मैंडिंग चाहिए इसलिए मैं सबको लाइब्रेयर बना रहा हूं वरना आप यहां पर जो बंदा मतलब की वह विलेजर वही काम करेगा जैसे कि आप कार्टोग्राफिंग टेवल लगते हो तो कार्टोग्राफर बन जाएगा अगले काम के तरफ तो सबसे बहले हमें यहां पर कुछ इस तरीके से ब्लॉक्स लगाने और इसके उपर चड़ने एकदम अराम से जल्दी से एक बार यहां पर जंप बार देखो अपने पास जितने भी ग्लास है ना तो मिरको कुछ इस टाइप से इन्हें इस तरफ में फिर उदर गिर जाएंगे तो फिर वह निकल जाएंगे हमारे जाल से तो वह चीज नहीं होनी चीह है तो इसलिए से मैं पीछे तक एक बर लगा देता हूं तो चलो काई सबसे बहले ना यहां पर मैं थोड़ी सी स्टेर्स बनाता हूं ताकि जो विलेजर है वह अराम से इस जगह पर हमारी लगी एक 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 टीवेटर लगेगी उसके बाद यहां पर गयाने के लिए एक मिनट रूख जाओं यहां पर पहले एक ब्लॉक लगाता हूं फिर इधर एक चस लगेगी यहां पर भी एक चस इधर भी चस्ट और जो मैं होपर लेकर रहा था तक उस होपर को मैं लगा तो इस चैस से मतलब करना है यह हो गया और इस होपर की उपर गाइस मेरे को रखनी है अपनी रेल अब इससे क्या आपको बताता हूं जब अपनी माइंड का यहां से आगे आएगी ना तो नीचे चले जाएगी और अपना आयरन वेस्ट हो जाएगा फिर और एक बारी मैं चैक करता हूं कि यह काम कर रही है या फिर नहीं कर रही तो इस चीज तो अपनी परफेक्क काम कर रही है और जल्दी से इस ट्रैक को मैं लेकर चलता हूं सीधा अपने मतलब की जो अपना विलेजर हाउस या फिर आप विलेजर हॉल कह सकते हो वहां तक बाक खराब कर रहा है यार पता नहीं कहां से मूठा कर आ जाते हैं और बाकी मेरे को लग रहा था कि जो रेल ट्रैक है नहीं जादा बना लिए बट हरे कम है मेरे को नहीं और भी जादा बनाने पड़ेंगे और यह बीच में फ्लाइओवर लगाना पड़ेगा पहले दर और अबे हवाज कैसे निकालते हैं इतनी गंदी सी यह लोग तो चलो अरभी फिलाल सब कुछ कंप्रीट है यहां पर थोड़ा सा ओर लगाते हैं और इधर भी में लगाते हूं और यह वाली जो दिवार है मैं टैंप्रेरी तोड़ देता हूं ताकि यहां से मैं इन विलेजर क को मारूगा तो गोलम मेरे को मारेंगे तो इन गोलम से मैं कैसे बचके रहूं और इन विलेजर को भी ले जाओं गाइस वो चीज में को देखनी पड़ेगी चुप-चाप से चलके बैट जाओ यार प्लीस एक अगर मारूग जाओ इसको मार के भाग लेता हूं तो चलो यह बैट गया बाकि गोलम में मेरे को कुछ भी निए तो चलो गाईस अभी फिलाल एक विलेजर को तो मैं ले गया बाकि यह ओलड़ी हां का लाइब्रेरियन था तो मिरेको थोड़ी नए विलेजर ले जाने पड़ेंगा लेकिन कोई नी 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 वापिस नी वापिस नी व यहां पर मैं काफी सारी redstone torch लेकर आ गया हूं और जल्दी से मैं इसको इधर ही कहीं पर place कर देता हूं ताकि जो जितने भी है इन सब के अंदर पावर आ जाए तो इसके अंदर भी पावर डालो इसके अंदर भी पावर डालो तो चलो भाई अभी सब कुछ चुप चाप चट मैंने थोड़े बहुत glass लगा दिया है ताकि अगली बार जब विलेजर आना तो वह सीधा इस तरफ में जाकी गिरें और सीधा अपनी चले जाए वरक स्टेशन पर लेकिन अभी ना मेरे विलेजर के अंदर तो एक भी विलेजर ऐसा नहीं है जिसके पास कोई भी काम ना हो तो और अभी सब लोग अपना काम करने में मस्तों रखे हैं तो सबसे पहले ना थोड़ी बहुत ट्रेडिंग करवानी पड़ेगी मतलब कि इनको थोड़ा बहुत खाना पीना खिलाना पड़ेगा पोटैटो देगर ताकि यह लोग और विलेजर पास इतना जदा टाइम न पड़ेगा तब यह लोग यहाँ बर रोखे पर बर बहुत जदा खुश हो चुकी है और यह बहुत इतना टाइम नहीं और भाई मैं तो जारो सीथा अपने कासल में सोने क्योंकि वह रात विवी हुने वाली है वह शाहर कल तक यहां पर कोई नया विलेजर तो आई जिसके पास उसकी जौब नहीं होगी तो चलो गाइस अभी ना फिलाल में सोकर उठ चुका हूं लास्ट नाइट मैं सीधा अपने कासल में आकर सो गया था क्योंकि क्यार मैं काफी देर से वहीं पर खड़ा हूँ था लेकिन वह विलेजर ब्रेडिंग करने का नाम नहीं ले थे तो अरदी को ऐसा सीन होता कि अगर हम लोग उनके पास रहते हैं तो फिर वह लोग ब्रेडिंग नहीं करते इसलिए मैं यहां पर सीधा आके सो गया वट अपीना अपर नहीं चलो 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 कोई भी नुकसानी हो वहीं अच्छी बात है वहीं मैंसे बिलकुल पंगे ने लेने वाला लास्ट नेट मैंने जगा भी बंद कर दी ताकि कोई भी विलेजर यहां से बाहर ना निकल जाए तो भी जल्दी से अंदर चलते और देखते कि आकिर का कोई बिलेजर आया या फिर नहीं आया फिलाल किसमत इतनी अच्छी नहीं है अभी तक एक बी नूव विलेजर नहीं आप यार जाओ तो गोलम ने देख लिया तो गोलम मेरेको कूट डालेंगे तो इसले मैं को मार भी नहीं सकता भाई यह देगितर माइन कार उस पर जाकर बैट जा भाई प्लीस इसको एक धक्का मारता हूं जा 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 भाई भाग कर तो गया है वटी उसके पास नहीं गए चलो चलो अच्छी बात है यार मैं क्या करूं तो गाइस देखो भी ना फिलाल इन विलेजर ने मेरा धिमा खराब कर दिया मेरे को समझ नहीं कि मैं इनको अपने साथ कैसे लेकर जाओं सबसे पहले ने काइस यह वाली जो जगाए नमें से बंद करता हूं अंदर चल तेरी ऐसी कि दसी यहां से इन में से एक भी भाग कर निकलना जाए इसलिए मैंने इस तरीके से इदर डर्ट लगा दिया है वाकर एक मिनट रुक ज अब बसना इनको मिझे इसके उपर बेठाना है यहां पर एक माइन कार्ट रखता हूँ जल्दी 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 तो निकल बैट जल्दी से पा सब्सक्राइब एक विलेजर और बाहर दू-दु आकर बैठ चुके यह तो चलो उच्छी बात है पहले तो माइन काट गिर गी इसकी रागी ने पीछे नी पीछे नी रुक जा रुक जा वापिस चल तो चलो गाई ज़ल्दी जल्दी जल्दी अंदर चल तीरी ऐसी तैसी भग यहां से यह तो जाने कर अब बाहर नहीं जाना यार यह काफी ज़्धा मुश्किल काम है और यह बाहर से आ गया मैं बहुत निकल यहां से उतर चल इसको यार गाइस मैं कैसे बिठा हूँ अपनी माइन कार्ट के ओपर वो देखो तो गाइसर देखो भी ना फिलाल सब कुछ हो चुक है लेकिन एक चोटी सी मिस्टेक मैंने आपर कर दी सबसे पहले नहीं यहां पर मैं स्लैब लगात बाद मैं हटा दूँगा तो माल लो मैं यहां पर आइरन वाले ब्लॉक लगा दू बार बार जल्दी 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 तो चलो इदर से मैंने से बंद करा और गया सामने से आके काम न गरबाया अगर इन्हें काम करना तो इन्हें उपर से घूम कर आना पड़ेगा पीछे वाले रास्ते से चलो बाई पूरा रस्ता मैंने बंद कर दिया आगे से जब इस सारे अंदर चले जाएंगे यह रास्ता मैं तब खोलूँगा तो चलो गाई रभी ना भागते बागते वापिस अपने कासल में आ चुका हूं यहां पर एक विलेजर और इसको भी लेकर चलते लोड़ना पड़ेगा चले यार पट्री पूरी लगी है इसको रस्ता ही नहीं समझा दा चलो गाई फाइनली धक्का दिया और यहां पर नहीं बहुत ज्यादा कम हो चुकी है तो अगर यह और कहीं टकरा था या फिर किसी मिट्टी में फस्ता तो मरने वाला सीथा तो चलो फाइनली थोड़ा बहुत वेट करने के बाद यह लाइबरेरियन बन चुका है वैसे यह जो जगह इनके लिए सेफ है या भी नहीं है वो मुझे नहीं मालूम बट मेरा काम यह बनता है कि मैं इनके लिए टौर्च लगा दू कहीं ऐसा नहों कि रात में आपर मॉप से स्प आपसे भी तक बारिश भी बंद हो गई होगी और गयस मैंने थोड़ी बहुत बुक्स अपने साथ ले लिया है क्योंकि अभी जितने भी विलेजर्स है ना लाइबरेरियन वाला जो मैंने बनाया चुछ चलके ट्रेडिंग करते हैं बाग यार एक ही करके विलेजर्स को ला मैं जब चाहूं इनकी जॉब बदल सकता हूं और यार यह जितने भी विलेजर्स है ना पता नहीं कैसे यहां से कासल से बहु भाई सब अच्छा यह सारे के सारे यहां से बाहर निकल गया है और वो जो गोल है मैरेगा मारेगा तो पहली बता दे मैं आगे आओंग इनी भा हाथ दोकर पढ़ गया इसका मैं मुह तोड़ूंगा इतनी देशने मैं कुछ नहीं कह रहा लेकिन पंगे लिए जा रहा है आयो एक सब्सक्राइब करना वड़ेगा वर नहीं मेरा मुह तोड़ डालेगा तो चलो गया फिलाल में भाग के दर आगो एक दो तीन चार पहले पाजा बेटा वाया वन वी वन फाइट हो गई तो चलो गया अभी ना फिलाल यहां पर गोलम भाग करा चुगा बोल फालतू तेरी ऐसे की तैसी उस ताइम तो बहुत चोणा हो रहा था अब बोल फालतू आज के बाद मारेगा की नहीं मारेगा निकले यहां से चलो गया आपी ने पूर फिलाल यहां पर इसकी idol में में मेरा और ने चल दा ऑ्यां अमारे को मारत उसे कुछ खेंख सवच तेरे चक्कर में मेरे को कूट देगाई अभी नगाई जल्दी से में उठाता हूं कि यह मेरे को मारने आ रहा है क्या एक सगें तो की गाईज जैसा कि आप लोग यहां पर देख पारे हो सामनी की तरफ में दो शिकार है यहां पर यह दोनों विलेजेस को मेरे को सबसे पहले रखाद में निकल करनी उपया है तो कि यह लोग ना वहां से निकल के ना बखाएं अगर यह लोग इलैंगे तो जरूर यहां पर पार ने पृद करन करने पड़ेगा यहां पर एक ब्लोग चलो सारे रास्तेबंद वह अली रस्ता खूलोगा लेकिन नइए अर Запारो भाहर नहीं जाना भाहर नहीं जाना तू भी अंदर चल मैं लाइब्रेरियन आथ वाई सब्सक्राइब यहां पर इनको अपनी कैद में फसा लिया है अब बेटा निकल के दिखाओ इतनी देर से मैं मजाक कर रहा हूं इनको समझ नहीं आ रही तो चलो गाइस अब मैं सबसे बहले यहां पर मैं माइन कार्ट का रस्ता बनाता हूं जल्दी से और उसको बनाने के लिए एक सकीन रुक जो यार अभी फिर से गड़बढ़ होगी तो चलो गाइस यार फाइनली जैसे तैसे करके मैंने अपने ट्रेडिंग होल में चार विलेजर्स तो एक अठे क कर लिए बाक यार आप लोग ना कमेंट में जाकर जरूर बताना कि सबसे बेस्ट तरीका कोंसा जिससे की काफी अदा सानी से इसके इंदर विलेजर्स आजाए अब यहां पर लगाना तो बूली गया था अभी अभी मेरे को याद आया अगर मैं यहां पर लगाकर इसे में अब जब भी माइन कार्ट आएगी ना वो उटोमेटिकली हमें सीधा उस तरफ में पटक देगी यह जैसी मैं यहां पर आया यह जल्दी से में सीधा इसने इदर भेका और हम लोग अपने आप या चले जाएंगे बाकी आगए जाके तूटके सीधा चेस्ट में तो चल्या आपको कोई मतलब विलेजर अच्छी लूट नहीं देखा और आपको अगर आपको कोई मतलब विलेजर अच्छी लूट नहीं रहा है यहां फिर अच्छी ट्रेडिंग नहीं दे रहा है तो फिर हम लोग उससे अच्छी ट्रेडिंग ले सकते हैं बट उसका एक तरीका होता है तो हमें करना क्या है यहां पर बस इस तरीके से एक स्लैब लगाना है और इसका जो वर्क स्टेशन ना कैस मेर को वह तोड़ना है तो सबसे पहले यहां पर यह तोड़ देता हूँ और अब यह देरा प्रोटेक्शन 3 यह यह शाय से तगड़ी होगी बट कोई नहीं मैं बाद में देखेंगा भी इसको एसी रहन देते हैं इस व तोड़ना है और दुबार से यहाँ पर लगा देना है ठीक है अब देखते हैं हमें दुबार से लाइबरे ने बन गया अब यह हमें भाई साब बुक शेल्फ दे रहा थी किसी काम का नहीं है तो काई सर्थी को भी ना फिलाल मैं इस विलेजर का वक्स्टेशन तोड़के उसने वक्स्टेशन से यह वाली जॉब ले ली नला घूम रहा था इतनी देर से चलो कोई बात नहीं अभी ना यह वाला जो विलेजर में इसको इससे वाली बुक चाहिए तो चाहिए अभी ना यह मेरे को कह रहा है कि थोड़े पहले ना मतलब मेरे को इससे कुछ नहीं कर देंकर काफी सारे एमरेल्स देगा तो चलो अभी ना जल्दी से चलता हो सिद्धा सामने की दरफ में और खाना पीने के लिए पीने के लिए कुछ नी बचा लास्ट नाइट तो पूरी मैं ने रॉटन फ्लेश खा करके गुजार लिया है अगर मैं उससे ट्रेडिंग नही कर चलता हूं सीधा उस वाले विलेजर के पास अगर मैंने उससे अभी ट्रेडिंग नहीं करें तो हो सकता है कि ना गाइस वह अपने आप ही चेंज कर ले अगर हम एक बार इससे ट्रेडिंग कर लेते हैं तो यहां पर अभी भी एफिशेंसी 5 दे रहा है तो पहले मैं इससे सब्सक्राइब करते हैं तो क्यों ना इसी से लेलू कार्टोग्राफर पर जाने की जरूरती नहीं है तो अचलो गाइस अभी ना फिलाल उस कार्टोग्राफर से मैंने काफी सारी पेपर्स के रेडिंग कर लिए और उसने भी ठीक ठाक एमरेल से दिये बट्यार अमेना 64 कर हैं और यह को जाना है और पेपर्स लेने के लिए और पेपर्स के लिए ना पड़ेगा अपने जल्दी जल्दी से धक्का मार दिया और यहीं कर ना है मतलब कि नहीं से नौर्मली छोड़ दूँगा अपने आप यहां के बैठेंगे अगर मैं एक एकको बैठाने तो भी नगाइस यहां पर दो माहिन कार्ट है इन दोनों को भी यहां यहां रख देता हूं जब इनका मन होगा अपने आपी आकर बैट जाएंगे वरना इनकी मर्जी तो चलो यहां पर एक और न्यू विलेजर आ गया इस पर चेक करते है कि इसके पास यह में अब यह बुक फाइव दे रहा था और एक सेकिंड यहां से इससे ट्रेडिंग करें इसने इक और बुक हैं मैंडिंग की भाई साब ग्यूवाला विलेजर तो बहुत जादा लखी है अपने ले जल्दी से चलता हूं जितना भी शुकर केन हैं न सारा का सारा लेकर आँगा उसके पेपर् सबसे बड़ी चीज यह है तो जल्दी से यहां पर एक चेस्ट में इदर रखता हूं जितनी फालतू की चीज़ें इसके अंदर रखवा देता हूं क्यूंकि अब इना मैं जितना भी शुकर केन हैं सारा का सारा लेकर जाने वाला हूं पेपर्स बनाने के लिए तो चलो यह सब को इसके अंदर रखता हूं इनका अभी कोई भी काम नहीं है बागी यह थोड़ा खाने पीने का समय यह ले लेते हैं और रेल के भी कोई ज़रूत नहीं चलो बाई अभी जल्दी से हां पर जितना भी शुकर केन हैं सारा सारा है आपर मैं लेने वाला हूं तो चलो आते हैं और पेपर्स को ले आके ट्रेड करता हूं तो चलो भाई अभी ना फिलाल की वाला विलेज यह तो ट्रेडिंग करकर के ठक गया और गाइस इस ताइम पर में पास्टी फोर हो चुके हैं तो सबसे पहले मैं लेने वाला हूं यहां पर में ले लेता हूं तो जल्दी स करने के लिए में को पहले थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा क्योंकि आर वहां पर ना अंदर की तरफ में और लाइब्रेरेंस हैं जो कि शायद मेरे से ट्रेडिंग करेंगे वरना तो हैं मेरे से कोई भी ट्रेडिंग नहीं करने वाला तो इसको तो क्योंकि आर मैंने 24 एमरेल्स हो चुके हैं और दो और एक्स्ट्रा बाकियार देखो इसकी नहीं एक और बुक अनलो को यह वह इंफिनिटी पावर की तो यह किसके अंदर लगानी चाहिए आप लोग कमेंट में जाकर जरूर बताना तो यह यह वह वाला विलेजर जिससे मेरे को ची एफिशे 5 भी मिल गई अभी दोनों की दोनों एंचेंटमेंट में अपनी पीकेक्स पे लगाने वाला हूं बस और जो मेरा आज का टास्क था ना वाई फाइनली कम्प्लीट हो गया एक बार को तो मेरे को लगानी था कि मेंडिंग मिलने वाली है मतलब कि मैंने मतलब भरोसा भी इसको में रखता हूं यहां पर में डल गई तो चलो भाई अब जल्दी से एक बार में से टेस्ट करता हूं कि क्या इसकी हल्थ जा रही है या फिर नहीं जारी तो कोई एक जगा पे चलता है जहां पर मैं बढ़िया तरीके से माइन कर पाहूं तो यह जगा बढ़ी है वैस अब जल्दी से तोड़ कर देखते हैं बिल्कुल फरक नहीं पढ़ने वाला भाई अभी इसको जल्दी जल्दी देखो कैसे कर रही है तो जो दूसरी वाइली में डामन वाली पिकेक्स पे लगाने वाला हूं अब यहार देखो दोनों की हेल्थ ना एकदम अल्नेमिटेड अब जो आपको कैसे लग रहे हैं इसके अंदर ना गया है तो जो बी आई सब तो चलता रहेगा बाकियार यह देखो सामने की तरफ में जो आज मैंने ट्रेडिंग होल बनाया देखने में तो इसकी लूक काफी ज़ता बढ़िया लग रही है आपको कैसे लग रहे है कमें त्यूटल पाँच विलेजर हो गया है और दीरे दीरे करके यहां पर जितने भी विलेजर नले गुम रहे है वह उटमेटिकल यहां कर इन माइन कार्ट में बैठेंगे और यह माइन कार्ट की थूब मैं इनको इसके अंदर डाल दूगा और यह एक ना एक दिन सारे भर जा बार बारी विलेज में ना जाना पड़े फिर कुछ ढूंडा वुणडा ना पड़े ठीक है तो चलो काई सर आज किस वाली वीडियो में तने अगर आपको यह वाली वीडियो चिल लेगे तो फटवर्ट से इस वीडियो को जाका लाइक कर देना इस वीडियो पर मैं इम करता कर दो जादा को ऑर आपको चलो किस वाली वीडियो है को जादाना इस वीडियो को जादा कर दो जादाना इस वाली वीडियो